जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope सभी अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Himachal Pradesh public service commission की ओर से निकाले गए पीजीटी पॉलिटिकल साइंस के पेपर टू के बारे में। तो जो कि सब्जेक्टिव पेपर रहने वाला है, उसके बारे में हम क्वेश्चन जो हम कुछ क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, तो वीडियो के अंत तक बने रहें। तो चलिए जल्दी से वीडियो शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर पूछा गया है, राजनीति शास्त्र को सर्वोत्तम विज्ञान की संज्ञा किस विद्वान द्वारा प्रदान की गई थी? ऑप्शन देखिए, गार्नर, सीले, लीकॉक या अरस्तु। तो राजनीति शास्त्र को सर्वोत्तम विज्ञान की संज्ञा ये प्रदान की गई थी अरस्तु के द्वारा। ऑप्शन नंबर डी यहाँ राइट आंसर रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, आधुनिक राजनीति विज्ञान के अंतर्गत अध्ययन किया जाता है। ऑप्शन राजनीतिक सिद्धांतों का, राजनीतिक व्यवहारों का, राजनीतिक दर्शन का या फिर राजनीतिक विचारकों का। तो आधुनिक राजनीति विज्ञान के अंतर्गत जो अध्ययन किया जाता है ये किया जाता है राजनीतिक व्यवहारों का। Option number B right answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थ्री है, आधुनिक राजनीति विज्ञान किस बात पर अधिक बल देता है? तो आधुनिक राजनीतिक विज्ञान जो है ये बल देता है तथ्यों पर। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर देखिए सही आंसर रहने वाला है यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर, आधुनिक राजनीति विज्ञान के अध्ययन का केंद्रीय विषय कौन सा है? आधुनिक राजनीति विज्ञान के अध्ययन का केंद्रीय विषय, इसका केंद्रीय विषय है मनुष्य का राजनीतिक व्यवहार। D option is the right answer. Next है क्वेश्चन नंबर फाइव, राजनीति शास्त्र एक, तो राजनीति शास्त्र क्या है? एक विज्ञान है, कला है, विज्ञान वो कला दोनों है, या ना विज्ञान है और ना कला है? तो राजनीति शास्त्र जो है विज्ञान वो कला दोनों है। सी ऑप्शन यहाँ पर इसमें राइट आंसर रहने वाला है। आगे क्वेश्चन नंबर सिक्स में पूछा गया है, राजनीति विज्ञान शाखा है, तो ये राजनीति विज्ञान जो है किसकी शाखा है? ऑप्शन आपके सामने है, भौतिक विज्ञान की, जीव विज्ञान की, सामाजिक विज्ञान की या व्यवहारिक विज्ञान की। तो राजनीति विज्ञान जो है ये शाखा है सामाजिक विज्ञान की। ऑप्शन नंबर यहाँ पर देखिए सी सही आंसर रहने वाला है। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन, राजनीति विज्ञान एक कला है क्योंकि, तो ये देखिए राजनीति विज्ञान एक कला है क्योंकि, क्योंकि इसका उद्देश्य मानव जीवन को श्रेष्ठतर बनाना है। यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर एट में देखिए, राजनीति विज्ञान एक विज्ञान है क्योंकि, पहले देखिए ऊपर वाले में कला पूछा है, इसमें विज्ञान के बारे में पूछा है। राजनीति विज्ञान एक विज्ञान है क्योंकि इसमें क्रमबद्ध अध्ययन होता है। बी ऑप्शन यहाँ पर इसका करेक्ट आंसर रहने वाला है। क्वेश्चन नंबर नाइन यहाँ पर पूछा गया है, राजनीति विज्ञान पूर्ण विज्ञान नहीं है क्योंकि इसमें, अब यहाँ पूछा गया है राजनीति विज्ञान पूरी तरह से विज्ञान नहीं है क्यों? क्योंकि इसमें तथ्यों का विश्लेषण सटीक नहीं होता है। बी ऑप्शन यहाँ पर क्वेश्चन नंबर नाइन का राइट आंसर होगा। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टेन यहाँ पर, राजनीति शास्त्र के संदर्भ में यह कथन किसका है कि ज्ञान की वर्तमान अवस्था में राजनीति को विज्ञान मानना तो बहुत दूर रहा, यह कलाओं में भी सबसे पिछड़ी हुई कला है। ये स्टेटमेंट जो है ये किस, किसकी है ये? तो ये जो स्टेटमेंट है ये है स्टीफन बकल की। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर इसका राइट आंसर होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर इलेवन, राजनीति शास्त्र की सर्वोत्तम अध्ययन पद्धति कौन सी है? राजनीति शास्त्र की सर्वोत्तम अध्ययन पद्धति, सबसे अच्छी जो अध्ययन पद्धति वो कौन सी है? वैज्ञानिक है, दार्शनिक है, ऐतिहासिक है या तुलनात्मक है? तो वो सबसे सर्वोत्तम पद्धति जो है वो है वैज्ञानिक। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर इसका राइट आंसर होगा। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में यहाँ पर पूछा गया है, राजनीति शास्त्र की दार्शनिक पद्धति को सर्वाधिक महत्व प्रदान किया गया है। राजनीति शास्त्र की दार्शनिक पद्धति को सर्वाधिक महत्व किसने प्रदान किया है? प्लेटो ने, अरस्तु ने, सीले ने या गिलक्राइस्ट ने? तो राजनीति शास्त्र की दार्शनिक पद्धति को सब सर्वाधिक महत्व प्रदान किया है प्लेटो ने। ऑप्शन नंबर ए यहाँ ट्वेल्व का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, राजनीति विज्ञान के क्षेत्र को विस्तारित करने वाले कौन से हैं? हॉब्स, बेवर, मेरियम या उपरोक्त तीनों। राजनीति विज्ञान के क्षेत्र को विस्तारित करने वाले कौन है? वो हैं हॉब्स भी, बेवर भी और मेरियम भी। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर इसका राइट आंसर होगा, उपरोक्त तीनों। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखिए, किसने राजनीति को कला तथा विज्ञान दोनों माना है? किसने राजनीति को कला तथा विज्ञान दोनों माना है? बेवर, गेटल, गार्नर या ट्रॉटस्की? तो ट्रॉटस्की जो है इन्होंने राजनीति को कला और विज्ञान दोनों माना है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी इसका फोर्टीन का राइट आंसर रहने वाला है। फिफ्टीन क्वेश्चन में देखिए, विषय वस्तु सॉरी विषय हेतु राजनीति विज्ञान शब्द के नामकरण का श्रेय किसे दिया जाता है? विलियम गॉडविन वो वॉलस्टोन क्राफ्ट को, ह्यूम को, फेडरिक पोलक को या सीले को? विषय हेतु राजनीति विज्ञान शब्द के नामकरण का श्रेय दिया जाता है विलियम गॉडविन वो वॉलस्टोन क्राफ्ट दोनों को। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट आंसर रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, किसने राजनीति को मौसम विज्ञान के समान अनिश्चित विज्ञान सिद्ध किया है? कैटलिन, लॉसवेल, लॉर्ड ब्राइस या गार्नर ने? तो ये सिद्ध किया है लॉर्ड ब्राइस ने। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर राइट आंसर होगा। सेवनटीन क्वेश्चन है, राजनीति के अध्ययन को एक विज्ञान के स्तर तक उठाने का श्रेय किसे दिया जा सकता है? राजनीति के अध्ययन को एक विज्ञान के स्तर तक उठाने का श्रेय यह दिया जा सकता है हॉब्स एवं मार्क्स दोनों को। सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर होगा। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इतिहास को राजनीति विज्ञान का तीसरा आयाम किसने माना है? इतिहास को राजनीति विज्ञान का तीसरा आयाम किसने माना? यह माना है विलोबी ने। ऑप्शन नंबर बी एटीन का राइट आंसर होगा विलोबी। नाइनटीन क्वेश्चन में पूछा गया है, फिजिक्स एंड पॉलिटिक्स किसकी कृति है? फिजिक्स एंड पॉलिटिक्स ये किसकी रचना है? Walter Weishaupt, Ernest Barker, Harold Lasswell या डब्ल्यू एच ए रिवर्स। तो फिजिक्स एंड पॉलिटिक्स ये कृति है वाल्टर वेजहार्ट की। Option number A Walter Weishaupt right answer होगा। नेक्स्ट देखिए और लास्ट क्वेश्चन है, आधुनिक युग के राजनीति में मानव जीवन के मूल्य परक पक्ष का समर्थन किसने नहीं दिया? रूसो, नेटलशिप, मैकियावेली या बोसांके ने? आधुनिक युग के राजनीति में मानव जीवन के मूल्य परक पक्ष का समर्थन जो नहीं दिया है वो मैकियावेली। सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर होगा, इसने नहीं दिया था। तो इसी के साथ फ्रेंड्स हमारी आज की वीडियो बस यहीं तक। जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। Thank you for watching patiently.